और एक तीसरी सिंपल सी application होती है रहिए इसकी E 0 cell की कि यह है इसमें हम consequence पढ़ते हैं consequence पढ़ते हैं of the inner pear effect की ठीक है ना? inner pear effect की वज़े से क्या consequence आते हैं यह P block की कहाणी है वहाँ पर चर्चा करी जाएगी इसकी यहाँ पर मैं इसकी चर्चा नहीं करना चाहता हूँ मैंने introduction बता दिया working construction बता दी इणोट cell करना बता दिया इनोट cell की application बता दी है ठीक है न लेकिन मैं थोड़ा सा और चीज़ों को इंट्रिदूस करना चाहता हूँ lecture में तो मैं थोड़ा सा द्यान से सुनना भई देख भई देख अभी मैं तुझे बताया मैं simple तुझे एक माने चल मैं तुझे एक cell दे दूँ माने चल मैं तुझे एक cell दिया AL से AL 3 positive giving के copper 2 positive to copper solid और मैं पूछने लगूं कि is this cell can be construct तो तुझे जवाब देदेगा किसके basis पर E not RP या E not OP तुझे गिवन होंगी और उन दोनों से calculate करके तुझे ने काल लेगा E not cell जो की value positive होनी चाहिए तो तुझे बता देगा कि यह cell construct हो जाए लेकर अगर मैं कहूं कि क्या यह given cell representation जो है given जो cell representation है यह सही है या गलत है true या false तो अभी तक तुम्हारे पास इसका कोई जवाब नहीं है कि यह cell जो मैंने construct किया है construct तो मैंने representation जो दी है क्या यह सही है या यह गलत है